वैसे तो ऋषिकेश में झरनों की कमी नहीं है, लेकिन मैं आपको एक ऐसा झरना दिखाऊंगी जहाँ पे लोग आते हैं और घंटों अपना समय बिताते हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो अब शुरू करते हैं। नमस्ते दोस्तों, Travel with Raj Laxmi में आपका स्वागत है। आशा करती हूँ आप और आपका परिवार स्वस्थ हो।
योग नगरी ऋषिकेश में स्थित तपोवन से करीब तीन किलोमीटर की दूरी पे यह waterfall है। यह waterfall शहर की भीड़ भाड़ से दूर एकांत में जंगलों के बीचों बीच में स्थित है। इस waterfall का नाम Secret Waterfall है और यहाँ तक पहुँचने का रास्ता लोकेशन मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगी, आप उसे ट्रैक करके यहाँ पे आसानी से पहुँच सकते हैं। आपको बता दूं दोस्तों, इस रूट पे आपको लगातार तीन waterfall देखने को मिलेगा। जो पहला waterfall था उसकी वीडियो मैंने पहले ही अपलोड कर दी है, उसे आप देख सकते हैं। सेकंड और थर्ड मैं एक में मिक्स कर देती हूँ क्योंकि बहुत छोटा झरना था, ज़्यादा वीडियो बड़ा नहीं कर सकती थी मैं, इसलिए दोनों को इकट्ठा कर दिया है मैंने। ये जो आप देख रहे हैं इसमें थोड़े बच्चे नहा रहे थे और जो ग्रामीण लोग थे वो यहाँ पे आ, कुछ अपना काम कर रहे थे। यहाँ बहुत सुंदर दृश्य था, पानी नीट एंड क्लीन, जो वाटर था झरने का नीट एंड क्लीन था, लेकिन waterfall नहीं हो रहा था। यहाँ पे एक पाउंड टाइप में बन गया था और पानी को इकट्ठा करने के बाद जो पत्थर लगे थे वहाँ से थोड़ा सा फाउंटेन जो झरना होता है फॉल कर रहा था। अब चलिए यहाँ से अब आगे बढ़ते हैं। सेम रूट पे हमें जाना है, कहीं अगल बगल नहीं जाना है। वहाँ पे अगर आप फोर व्हीलर या टू व्हीलर से आए हैं तो आप चाहें तो वहाँ पे अपना बाइक वहीं पे इसी जगह पे लगा के आगे बढ़ सकते हैं, क्योंकि यहाँ से आगे का जो रास्ता है ना थोड़ा सा कंकड़ील वाला है, यानी पत्थरों वाला है बोल सकते हो आप। रास्ता ख़राब है, कच्चा है, तो आप प्रीफर करें कि यहीं पे बाइक रोक दे। तो हमने अपनी स्कूटी यहीं पे रोक दी और पैदल चलने लगे। यहाँ से लगभग 500 मीटर पैदल चलने के बाद Secret Waterfall मिलेगा। और ये जो रास्ते का दृश्य है बहुत ही सुहावना और बहुत ही रोचक वाला था। बीच में एक आपको पुल पड़ेगा, पुराना पुल है तो ध्यान से चले। अगर बाइक लेके आए हैं तो बीच में ध्यान रखें कि बीच में एक जगह टूटा हुआ था। तो पहले मैं आपको बता देती हूँ कि अगर पुराना पुल है तो ध्यान से, गाड़ी या खुद पैदल जा रहे हैं तो खुद से चलें। और यहाँ पे नेचर इतना खूबसूरत लगता है कि घंटों आप समय बिता सकते हो। और झरनों का मेन खासियत होता है कि ये अलग ही रहते हैं, जंगलों के बीच में चारों तरफ से पहाड़ों से घिरे रहते हैं।
अब आगे हम 500 मीटर चलने के बाद हमें इतना चौड़ा रास्ता मिल गया और दूसरे रूट से जिधर से हम आए ना उधर से सिर्फ बाइक आ रही थी, वो भी बहुत मुश्किल से, और दूसरे रूट से गाड़ियाँ घूम के आ रही थी। तो अगर आपके पास फोर व्हीलर है, बड़ी गाड़ी नहीं, थोड़ी छोटी गाड़ी जो पहाड़ों पे चलती हो या छोटी कोई गाड़ी हो, वो आप लेके आ सकते हैं, लेकिन अपने रिस्क पे लेके आ सकते हैं। रास्ता बहुत ही ख़राब है। हम Secret Waterfall जहाँ पे है वहाँ पहुँच चुके हैं। वहाँ पे एक छोटा सा मंदिर था, वो भी मैंने वीडियो में ले लिया। और झरना ना जहाँ पे है वो चारों तरफ से पहाड़ों से घिरा हुआ है। बहुत ही खूबसूरत यह दृश्य है, आँखों को सुकून देने वाला है। इतना सुंदर दृश्य देखने के बाद थकावट तो रहती ही नहीं है और पहाड़ों पे वैसे भी थकावट होती नहीं है। कितना भी आप चल लें आपको थकावट महसूस ही नहीं होती है। ताकि आपको भी पता है कि वहाँ पे जो वातावरण है बहुत शुद्ध होता है, तो थकावट महसूस ही नहीं होती है, आप चाहें कितना भी चल लें। अब यहाँ का ये जो Secret Waterfall है उसकी थोड़ी सी झलकी मैं दिखा देती हूँ। ये पूरा ओवरव्यू मैंने आपको दे दिया है। और यहाँ का वाटर देखिए कितना नीट एंड क्लीन है। और यहाँ पे आपको छोटे-छोटे फिश नज़र आ रहे होंगे, देखिए छोटी-छोटी मछलियाँ हैं। और यहाँ पे जो जहाँ पे पॉन्ड बन रहा था, झरने का पानी फॉल होके गिर रहा था, वहाँ पे ना छोटे-छोटे साइड में मछलियाँ चारों तरफ हमें दिख रही थी। ज़्यादा बड़े वाले फिश नहीं थे, छोटे-छोटे वाले थे। और जब मैं गई थी वो बरसात का सीज़न नहीं था, गर्मियों का एकदम तड़पती हुई गर्मी का सीज़न है ये, तो थोड़ा सा पानी कम हो जाता है, जो वाटर होता है वो थोड़ा कम हो जाता है उसका लेयर। लेकिन फिर भी ऐसा नहीं है कि हम इंजॉय नहीं कर सकते, फुल्ली हम इंजॉय कर सकते हैं ठंडा चिल्ड पानी। हाँ, जो पानी होता है एकदम ठंडा चिल्ड होता है। पाँच से पंद्रह मिनट आप रह लो ना, बॉडी पूरी रिलैक्स हो जाएगी, ठंडी हो जाएगी और आपको ठंड लगना महसूस होना लगेगा। और लोग यहाँ पे लिटरली इंजॉय कर रहे थे, घंटों बैठ के झरने में नहा रहे थे। और उसके बाद मैंने वीडियो बनाया और बोलते हैं ना, पहाड़ों की मैगी खाया नहीं तो क्या ही खाया। वहीं पे स्टॉल होता है, आप मैगी बनवाइए, चाय बनवाइए, स्नैक्स मिलते हैं, आप खाइए और नेचर को एंजॉय करिए। हाँ, लेकिन गंदगी बिल्कुल भी नहीं फैलाइए। आप कोई भी पैकेट वाली चीज़ें खाते हैं अपने जेब के अंदर रखिए, अपने बैग के अंदर रखिए, इधर उधर बिल्कुल नहीं फेंकिए। ये हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, हमारे जंगल हैं। जंगल की साफ़ सफाई और देख रेख करने में हेल्प सरकार के करना ये हमारा कर्तव्य है और उसे हमें ज़रूर निभाना चाहिए। इसलिए अपना कूड़ा कचरा अपने बैग में डाल के उसे अपने स्थान पे ही फेंकें।
और ये जो पूरा मैंने चारों तरफ आपको दिखाया, ये Secret Waterfall का एक व्यू है, जिससे आपको लगे कि हाँ यहाँ पे आ, सच में लोग आते हैं और इंजॉय करते हैं। आप देख सकते हैं कि बहुत सारी बाइकें भी यहाँ पे खड़ी हैं और बहुत सारी बाइकें इससे 500 मीटर की दूरी पे भी खड़ी थी। साथ में यहाँ पे कार पार्क, कार भी और जीप भी यहाँ पे लगे पड़े थे। और यहाँ पे रहने के लिए कॉटेजेस भी मिल जाते हैं आपको। अगर आपको यहीं पे स्टे करना है तो उसके लिए आपको कॉटेजेस भी मिल जाते हैं। तो अगर आप बुक कराना चाहते हैं तो ऑनलाइन लोकेशन देख के ना आप बुक करा सकते हैं। वहाँ का डिटेल मैंने अभी वीडियो पे नहीं बनाया है रहने के लिए स्टे के पर्पज़ से। अगर आपकी डिमांड होगी तो मैं ज़रूर बनाऊंगी। तब तक के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और लोगों में शेयर करिए। बाय बाय दोस्तों, हर हर गंगे, जय।